हेलो फ्रेंड्स मदू नीटिंग चैनल में आपका श्वागत है आज मैं आपके लिए बहुती ब्यूटिफुल बुनाई लेके आई हूं तो इसमें मैंने 25 के मल्टिपल फंदे डाले हैं 50 और प्लस 4 तो इसमें 54 फंदे हैं एक बुनाई इसमें 25 प्लस 4 यानि 29 फंदों की ए प्लस ऐसे एक बनाई है तो चली है तो चलिए अब हम इसमें मैंने 22 बेशिक निकाल दी है यह तो मैं निकाली देती हुए सेमपल बनाने के लिए अज भी मैं आपको सेमपल दो बनाएं के लिए ज़िए देहते में कैसे बनाते सो इसमें और द्थेANGER ऻूझ एकतेरी एक रेड कलर का, यह मैंने रेड कलर लिया, इसके साथ कॉम्बिनेशन, आप जैसे चाहें वैसा ले लें, अब तीन वाइड कलर के, एक, दो, तीन, और एक रेड कलर का, तीन वाइड, वन, टू, फिरी, इसी तरीके से यह पूरी स्लाई, रिपीट होगी, तीन वाइड, एक रेड, तीन वाइड, एक रेड, और लास्ट में दो फंदे बचेंगे, आपके वाइड के, तो चलिए बनाते हैं, तीके फ्रेंड्स, यह मैंने सीधी स्लाई इनकाल लिय पूरी, लास्ट में भी हमारे शुरुआत में दो थे, और लास्ट में भी दो फंदे वाइड, अब उल्टी स्लाई हमको, जो जैसा दिख रहा है फंदा, वैसी ही रिपीट करेंगे, ठीके, चलिए देखे, वाइड पे वाइड, दो फंदे वाइड, एक रेड, फिर तीन वाइड, इसी तरह से, यह हम अपनी पूरी स्लाई करेंगे, जो जैसा फंदा दिख रहा है, वाइड पे वाइड पे रेड, पूरी निकालेंगे, प्रैंट स्लाई पूरी हम निकाल लिए है, अब मारी सीधी स्लाई थर्ड रो है, तो थर्ड रो को हम कैसे करेंग एक फंदा वाइट और जो ये एक फंदा रेड था उसको तीन करेंगे देखिए एक दो तीन यह होगा तीन अब एक वाइट और तीन रेड एक दो तीन एक बाइट तीन रेड एक बाइट तीन रेड प्राइट तो फ्रेंड्स इसी सिलाई को हम पूरा रिपीट करेंगे एक बाइट तीन रेड के शाथ में और रॉंग साइट से जो जैसा फंदा है वैसे ही रिपीट करेंगे कि सीथी सलाय निकाल दी उलटी सलाय हमको जो जैसा फंदा दिख रहा है वैसे ही कर निकालेंगे हम उस पर यह जिसे वाइट है तो वाइट और रेड है तो रेड निकालेंगे अब फिए तीन रेड ते पीड निकालेंगे इस तरी के से और यह वाइड है तो वाइड यह रेड है तो रही आप भर शिश्ची तरह से यह दो हमारी कम्प्लीट करेंगे हम अब देखें यह द्यश्चे दागा था है वाइसा ही निकाल दीए इस पर अब हम अपनी नेक्स्ट रोपे आ गए हैं तो इसमें हम क्या करेंगे अब जो यह तीन फंदे थे उनको एक करेंगे तो एक वाइट उसलिप किया ही है चिटीच का माल लेजिए यह चाहें जैसे दो फंदे वाइट के एक रेड का तीन फंदे वाइट के यह फर्स्ट रोप की तरह बनेगी बुनाई एक रेड का तीन वाइट एक रेड का और तीन वाइट तो देखें इसी तरीके से हम यह अपनी कंप्लीट करेंगे फूरी रोप यह देखें प्रेंट सी दिन काल दी अब हम उल्टी स्लाइप अपने आ गए तो उल्टी स्लाइप में तो जो जैसा कलर है वह वैसा ही बनेगा यह देखें दो वाइट एक रैड, दो वाइट, तीन वाइट, यह तीन वाइट हो गए, यह एक रैड हो गया, यह तीन वाइट हो गए, इसी तरीके से जो जैसा फंदा है वैसा ही हम बनाते चले जाएंगे और सलाई रपीट करेंगे यह देखिया फ्रेंड, उल्टी सलाई मैंने निकाल ली, जो जैसा फंदा था उसी को पर निकाल दी है, अब हम क्या करेंगे, दो सलाई यह वाइट कलर से निकालेंगे, ऐसे करेंगे, पूरी प्लेन दो सलाई निकालेंगे, एक सीधी और एक उल्टी, यह देखिया फ्रेंड ऐसी इधर से एक सीधी और उधर से एक उल्टी देखिए प्रेंट्स दो सिंपल से लाई निकालके हम आ गए अब हम अपनी बुनाई स्टार्ट करेंगे तो बुनाई कैसे स्टार्ट करेंगे देखिए दस पंदे हमारे वाइट कलर के एक सिलिप किया दो तीन चार पाँच छे साथ आट नो दस दस देखिए एक दो तीन चार पांच यह दस होगा है यह देखिए ठीक है अब हम अपने रेड कलर का नो फंदा रखेंगे एक दो तीन चार पांच छे शाथ आट नो एक दो तीन चार नो अब फिर से दस देखिए दस नहीं नो रखेंगे इसमें नो रखेंगे वन तू थ्री पूर पाई शेट्स शेवन एट नाइन तो यहीं जो है एक फंदा छोड़के नो से लेके नो तक रिपीट होगा पुरा पैट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् तो हम रिपीट करते हैं यह देखे फ्रेंड्स उल्टी स्लाई हमने बना लिए अपनी सीधी अब हम उल्टी स्लाई पे आते हैं उल्टी स्लाई में यह देखें ग्यारा फंदें हम अपने वाइट के बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दश और एक इसमें रेड से लेंगे तो यह ग्यारा फंदे हो जाएंगे हमारे रेड के पहले नो थे अब रह जाएंगे साथ फंदे एक दो तीन चार पांच छे और शाथ अब फिर से ग्यारा फंदे अब देखें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ब्यारा बारा बीच में अठारा फंदे थे तेरा चोदा पंदरा सोला सत्रा अठारा उन्नीश एक फंदा इदर से ले लिया वीश वीश में वीश फंदे हो जाएंगे हमारे अब साथ फंदे फिर से साथ फंदे रेड और ग्यारा फंदे वाइट के ये कंप्लीट कर लिए देखिए अब हम अपनी सीधी साइड में आ गए सीधी साइड में कैसे करेंगे पहले ग्यारा फंदे बुनें थे हमने वाइट के अब बारा फंदे बुनेंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस एक, दो, तीन, चार, पाँच, ग्यारा और एक ये बारा ठीक है अब ये बारा हो गए और बीच में एक दो तीन चार और ये पाँच पाँच बंदे रेड के अब बीच में एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ये देखिए ये दस फंदों भी है बीच में हमारे बीच फंदे हैं तो मैंने आदा आदा किया है तो दस फंदों भी है अब यही से हमारी फिर से हो जाएगी बीच में इस को छोड़के इस फंदे को छोड़के पूरे फंदे रेपीट होंगे दस फंदे ये ग्यारा फंदे ये और पाँच ये फिर ग्यारा इस तरीके से पूरा रिपीट हो जाएगा तो चलिए करें अब देखिए हम अपने उल्टे साइड आ गए हैं उल्टे साइड में कैसे करेंगे जो यह ग्यारा फंदे थे बारा अब हो जाएंगे तेरा तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा और एक यह तेरा ठीके फ्रेंट्स और रेड़ वाले घड़ जाएंगे हमारे दो फंदे इसमें एक दो अब इसमें तीन फंदे रह जाएंगे हमारे और फिर से बीच में हम करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस एक दो तीन चार पांच दस दो फारा फंदे बीच में करेंगे तो देखिए इसी तरीके से हम पैटर्न रिपेट करेंगे अपना ये छोड़के यहां से फिर से बारा फंदे वाइट तीन फंदे रेड बारा बाइट इस तरीके से कितना भी बड़ा पैटर्न हो आप रिपेट कर लीजे तो अब हम अपनी सीधी साइड आ गए हैं तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, तीन, छे, साथ, साथ फंदे बाइट के बनाके अब रेड कलर से छे फंदे बनाने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, अब दीखें फ्रेंट्स, यह हमारे जो तीन फंदे थे इसमें बीच का जो है रेड रहने देंगे और अगल बगल के वाइट हो जाएंगे तो एक वाइट, एक रेड, फिर से एक वाइट, ऐसे यह देखेंगे यह देखें, तीन फंदे यह हमारे हो गए बीच में, अब छे फंदे फिर से रेड बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे तो यह देखें, हमारे 25 फंदे हो गए हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दर्स, ग्यारा यही पैटर्न हम फिर से रेपीट करेंगे, अब इसका देखिए, छे इसके साथ फिर से रिपीट हो जाएगा पूरा पैटर्न आगे जितना भी आप करोगे इसका पूरा पैटर्न रिपीट हो जाएगा ठीक है फ्रेंट्स तो हम देखे आगे कर लेते हैं अपना अब ये छे फंदे फिर से तो यह क्योंकि यहां पे तो डबल है यह तो यह डबल फंदे हो जाएंगे साथ फंदे वाइट के रहेंगे तीन, चार, पांच, छे, साथ यह देखें, साथ फंदे इधर भी हो जाएंगे यह ठीक है, तो इसी तरीके से हम इसको रिपीट करते हैं चलिए रिपीट करते हैं और एक एज़िटिज का इस तरीके से यह फंदा पूरा रिपीट होगा अब देखें, हम अपनी नेक्स्ट रों के चलते हैं हाँ फ्रेंड, देखें है, हलो फ्रेंड, देखें, अब हम अपने उल्टे साइड आ रहें उल्टी साइड में ये एजिटिज का फंदा बलाके 6 फंदे वाइड कलर से तीन, चार, पांच, छे ये दिखें 6 फंदे वाइड कलर से अब 6 फंदे रेड कलर से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, पीछे फंदे रेड कलर से ठीक है, अब एक वाइड, एक रेड, फिर से एक वाइड, फिर से एक रेड और एक वाइड ये दिखें ये पांच फंदे हमारे बीच के चेंज हो गए, अब 6 रेड फंदे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और ये छे रेड फंदे हो गए अब बीच में हमारे रेड जाएंगे 10 फंदे, तो 10 फंदों में 5 फंदों से हमारा ये एक पैटरन कम्प्लीट हो जाएगा पांच वाइट फंदे, तीन, चार, चार, और ये पांच, ये हो गए पांच फंदे, यही से यही पैटरन हमारा यहां से एक फंदा छोड़के बुरा पैटरन फिर से रेपीट हो जाएगा, तो चलिए रेपीट करते हैं अब देखें हम प्रेंड अपनी सीधी स्लाइप पे आ गए हैं, तो अब एजिटीच को मला के पांच फंदे वाइट कलर के, तो, तीन, चार, पांच, ये पांच फंदे वाइट के, अब छे फंदे व्रेड कलर के, धागा साथ में कर लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, ये हो गए छे फंदे हमारे, ये देखें, इस तरीके से, अब एक फंदा वाइट का, देखें, एक वाइट, फिर दो फंदे रेड के, एक, दो, ये बीच का, वाइट का वाइट रखेंगे, और फिर से दो रेड, एक, दो रेड और एक वाइट, ठीक है फ्रेंट, इह देखें, इस तरीके से, अब, छे फंदे रेड के, इह देखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, पहले हमने पाँच फंदे बीच में वाइट के किये थे, अब हम, चार फंदे वाइट के करेंगे, ठीक है, तो यहीं से हमारा पैटर्ण फिर से रिपीट होगा, यह एक एजटिस का छोड़ के, यह वाला एजब फंदे वाइट से लेके, चार फंदे वाइट तक फिर से रिपीट होगा, तो चलिए रिपीट करते हैं, यह देखिए फ्रेंड्स हमने रिपीट कर लिया अपना पैटर्न इस तरीके से पुनाई थोड़ी थोड़ी चमकने लगी है अब हम उल्टी स्लाई पे आ गए उल्टी स्लाई हम कैसे करेंगे देखिए अब एजिटीज को मिला के चार फंदे वाइड के दो तीन और यह चार चार वाइड के हो गए और छे फंदे रेड के एक दो तीन चार पांच छे अब हम एक फंदा वाइड का लेंगे ठीक है और तीन फंदे रेड के एक दो तीन और यह बीच का वाइड रहेगा और फिर से तीन फंदे रेड के एक दो तीन तीन वाइड के रेड के एक वाइड का और छे फंदे रेड के एक दो तीन चार पांच और यह छे फंदे रेड के अब चार फंदे तीन फंदे वाइड के यह देखे अब यही पैटर्न हमारा फिर से रिपीट हो जाएगा देखिए यह एक जेटेज का फंदा छोड़के तीन वाइड से लेके तीन वाइड तप का पैटर्न फिर से रिपीट करेंगे तो चलिए करते हैं यह देखे फ्रेंट अब हमारी बनाई इतनी बन गई है अब हम आ गए अपने सीधी साइड सीधी साइड कैसे करेंगे देखिए इसको एजटीज को मिला के तीन फंदे पहल एक, डो, तीन, चार, आज, छे, छे फंदे रेड कलर के और एक फंदा वाइट का और चार फंदे रेड कलर के एक, दो, तीन, चार एक फंदे रेड कलर के एक फंदा वाइट कलर का फिर से चार रेड एक दो, तीन, चार रेड एक वाइट और छे फंदे रेड कलर के एक दो तीन चार पाँच छे रेड कलर का और एक वाइट देखिए और दो फंदे तीन चे दो फंदे वाइट कलर देखिए और फ्रेंट्स तो हमारा यही दो एक वाइट से लेके दो वाइट तक हमारा यह पैटर्न कंप्लेट होगा इसलिए करते हैं यह देखिए फ्रेंट्स अब हम उर्टी साइड आ गए हैं उर्टी साइड कैसे करेंगे एक एज जिटीच का फंदा और यह दो फंदे वाइट के फिर शे फंदे रेड के एक दो तीन चार पांच छे छे रेड के हो गए एक वाइट का हो गया और पांच फंदे एक दो तीन चार पांच पांच फंदे रेड के एक वाइट फिर से पांच फंदे रड़ के एक दो तीन चार पांच पांच फंदे रड़ के हो गए एक वाइट ऐसे अब छे फंदे फिर से रड़ के एक दो तीन चार पांच छे फंदे रड़ के हो गए अब एक फंदा हम वाइट कलेंगे ठीक है यह एक फंदा वाइट कलेंगे तो यह देखे फ्रैंड यह एक फंदा चोड़ के एक वाइट से लेके एक वाइट तक का पैटर हम फिर से रिपीट करेंगे इसलिए रिपीट करते हैं देखे फ्रैंड हम सीधी से लाइड पर आ गए है अब हम क्या करेंगे यह आठ संदे हम वाइट आठ संदे करेंगे ठीक है दो तीन चार पाँच छे साथ और यह आठ अठस्थंदे कर दिये यह एजिटिच को में छोड़ेंगे तो साथ फंदे और जटिच को जोड़ेंगे तो आठ फंदे ठीक है अब छे फंदे हमारे यह हो जाएंगे बीच के यह एक वाइट है यह इसको हम रैड से करेंगे तो एक दो तीन चार पांच और ये छे फंदे ठीक है ये वाइट को वाइट ही रखेंगे बीच के अब छे फंदे फिर से करेंगे एक दो तीन चार पांच छे ये हो गया हमारा अब साथ फंदे हम वीच के करेंगे वाइट से एक एज़ेटिज का छोड़ देंगे तो साथ फंदे वाइट से करेंगे एक दो तीन चार पांच छे और ये साथ तो देखिए फ्रेंड्स ये हमारा एक पैटरन कम्प्लीट हुआ इस एज़ेटिज को छोड़के साथ फंदे से लेके साथ वाइट से लेके साथ वाइट तक का हम पैटरन कम्प्लीट करेंगे तो चलिए करते हैं यह देखिए फ्रेंड हम अपनी उल्टी स्लाई पर आ गए हैं अब उल्टी स्लाई हम कैसे करेंगे देखिए एक बार आठ फंदे फिर से हमारे वाइट आएंगे अब उल्ट जाते हैं फ्रेंड्स यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ और यह आठ फंदे आठ फंदे हमने वाइट कलर सी किये अब पांच फंदे हम रेड कलर से करेंगे देखिए एक दो तीन चार और यह पांच फंदे वाइट से किये अब एक वाइट एक रेड और एक वाइट अब देखिए फिर इसमें हमारा यह चेंज हुआ है यह बीच में हमारे एक वाइट चला जा रहा था उसके उसको रेड करके और आप रगव रगव वाले वाइट गया है हमने जैसे पहले किया हमने अब पांच फंदे रेड के दो तीन चार चार पांच और साथ फंदे वाइट की एक दो तीन चार पांच छे साथ फंदे वाइट की अब यह एक एज़िटिज को छोड़के साथ वाइट से लेके साथ वाइट तक का पैटर्न हम फिर से रिपीट करेंगे तो चलिए करते हैं हम अपनी सीडी साइड आ गए हैं और हमारी बुनाई इतनी बन गई है अब हम अपने आठ फंदे फिर से निकालेंगे वाइट कलर पी दो तीन चार पांच छे शार आठ याठ फंदे हमारे हो गए देखिए अब यहाँ पहले पांच थे तो हमारे चार फंदे निकले एक दो तीन चार अब यह देखिए यह बाइट कलर का हो जाएगा अब यह पहले तीन बने थे हमने अब पांच हो जाएगी यह यह बाइट कलर जा रेड्ट हो गया रेड्ट कलर वाला वाइट हो गया वाइट कलर वाइट हो गया और रेड कलर वाला है एक वाइड हो तो यह देखे फ्रेंड हमारे यह जब तक चार फंदे रहे गए अब यहां पे तो यहां पे हो गए पांच फंद यह तो अब यह चार फंदे हम रेड बुना लेंगे एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हमारे रेड हो गए, ये देखे, अब, साथ फंदे वाइड कलर पे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, ये शार, बसे, यही देखे, ये एक, एक, जेटेज का छोड़के, शाथ वाइड से लेके, साथ वाइड तक हमारा पैटन फिर से रिपीड होगा, इसलिए रिपीट करते हैं, ये देखे, परेंट हम अपने उल्टी स्लाई पे आ गए हैं, अब उल्टी स्लाई में हम अपने आठ फंदे फिर से क्योंकि हमारी बनाइस जो है उपर को जा रही है इसलिए यह आठ खंदे हर रो में निकालेंगे देखिए यह आठ खंदे हमने निकाल लिए सिद्धे फिर से आठ खंदे ठीक है अब यह तीन खंदे रेड कलर से एक दो तीन ठीक है अब यह रेड कलर से यहाँ पर वाइट कलर करेंगे एक वाइट एक रेड इक वाइट इड़रünü एक रेड इक राइट इडर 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 इड कि तीनु बहए इडर इडर ईडि यह देख ऐसे होगा यह गलत हो गया थोड़ा सा यह देख तीन फंदे बचने तक हमको एक वाइट एक रेड़ करना जाहिए तो बीच में हमारे एक दो तीन चार वाइट और तीन डेड़ आ गये हैं अब हम इसमें तीन रेड़ एक दो तीन रेड़ करेंगे इसमें ठीक है और यह साथ हंदे वाइट के एक दो तीन चार पांच छे साथ अब यही साथ फंदे एज़ेटिज का छोड़के साथ फंदे से लिके साथ फंदे वाइट तक रिपीट करेंगे तो चली करते हैं देखिए फ्रेंट्स अब हम अपनी नेक्स्ट रो पे आ रहे हैं तो नेक्स्ट रो हमें कैसे करनी है यह आठ फंदे तो हमें यही बनाने हैं वाइट एक दो दो तीन चार पांच छे साथ और यह आठ ठीक है फ्रेंट्स अब यह दो फंदे रेड के इसको थोड़ा टाइट कर लिया करिएगा यहां से गैप सा हो रहा है यह दो फंदे रेड के अब यहां से फिर से हम अपने कलर चेंज करेंगे रेड को वाइट और वाइट को रेड बनाएंगे दो तीन च्यार पांच छे साथ आठ और यह नो तो यह देखिए जब तक हमारे यह दो पती के दो फंदे लीप्स के नी रहे पाए रहे जाएंगे तब तक हम इनके कलर चेंज करते जाएंगे तो हमारे एक दो तीन चार पांच पांच फंदे वाइट के और चार फंदे रेड के बीच में आए हैं अब हम दो फंदे रेड के और साथ फंदे वाइट के निकाल के तीन चार पांच छे शे शाथ यह देखें फ्रैंट यह एक एज़ेटिच का छोड़के साथ वाइट से लेके साथ वाइट तक का पैटरन रिपीट करेंगे तो चलिए रिपीट करते हैं यह देखें फ्रैंट यह मैंने आट फंदे निकाल लिए हैं यह देखें अब हम एक फंदा रेड का ठीक है यह दो थे तो एक हो जाएगा रेड का अब यह सारे हम फंदों क कलर चेंज करेंगे रेड को वाइट और वाइट को रेड करेंगे जब तक हमारा एक रेड फंदा नहीं आ जाएगा इस तरीके से अब यह देखिए यह दो रेड आ गए हैं तो इसमें हम एक फंदा वाइट कर देंगे और एक फंदा रेड का कर देंगे ठीक है यह इस तरीके से अब यह साथ फंदे हमारे वाइट के तो यही एज़िटिस को छोड़के साथ वाइट से लेके साथ वाइट तक का पैटर्न रिपीट करेंगे यह देखें फ्रेंट्स अब हम नेक्स ट्रोपे आ गए हैं और अपनी यह आठ फंदे जो हैं हमने निकाल लिए हैं अब यहां से हम फिर से सारे कलर चेंज करेंगे रेड को वाइट और वाइट को रेड करेंगे तो इसको हम यह मारा रेड है सिंगल तो एक वाइट रेड फिर रेड को वाइट किया इसी तरिके से हम अपना यह करेंगे ज़िए कर देंगे इसको देखिए प्रेंट्स यह डिजाइन बहुत अच्छी लगती है देखने में तो आपको लग रहा है कि थोड़ा लेंदी है लेकिन बनने पर बच्चों के शॉटर पर बहुत सुन्दर लगती है इसको आप बोटम में डाल सकते हैं अगर आप इसको बनाते हैं तो आप मेरे से वीडियो जरूर सेर कीजिए यह देखिए हमारे सारे बीच के सारे फंदों का कलर चेंज हो गया है अब देखिए यह साथ फंदे बीच के हम लेंगे वाइट कलर से एक दो तीन चार पांच छेंज हो गया था फंद लगाते हैं इसको भी लगा के जो यह फंदा चेंज किया शको लगा के आठ फंदे बीच के होगय और इदर आठ फंद ले रहे थे यह चेंज हो गया था यह नो हमारे से शुरुआत में नौ फंदे वाइट के हो गए थे तो यही जो है इस एजय चुटेज को छोड़के हम अपने साथ फंदे वाइट के लेके पूरा पैटर्न चेंज जो है रिपीट करेंगे करिए रिपीट पर करेंड तो यह रेड को हमने वाइट बना लिया अब यहां से फंदे फिर से कलर चेंज हो जाएगा सारे फंदों का तो यह देखिए वाइट को रेड किया रेड को वाइट फिर वाइट को रेड फिर रेड को वाइट फिर वाइट को रेड इस तरके से सारे फंदों के कलर चेंज हो जाएंगे इस तरिके से अब ये लास्ट रेड बचा है इसको हम वाइट करके और हमारे बीच के फंदे ले लेंगे सारे जो भी है आपके फंदे अब ये सब को हम वाइट कर देंगे इस देखिए तीन नुब दू फंदे बीच के भाइट हो गये तो आप यहीप रिपीट करेंगे कि आप देखिए फ्रेंड यह मैंने दस फंदे ले लिए थे अब यह राड भी वाइट लेंगे तो हमारे 11 ही उगए अब मिया से फिर से प्रसे किलर सेंज करेंगे orfra होगा वाइट को रैड और रैड को वाइट करेंगे ऐसे करके अब यह हमारा लास्ट फंदा बचा हुआ है इसको भी हम वाइट कर देंगे और वीच के बचे वे कितने फंदे आ जाएंगे पहले नौ थे अब दस हो जाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस दस हो गए फंदे हमारे यह देखे इसी तरीके से यह पूरा पैटर्न रिपीट करेंगे फ्रेंड यह हमने ग्यारा फंदे बुन लिये हैं क्रीम कलर से अब यह हमारा एक रेड कलर का है यह भी हमारा क्रीम हो जाएगा तो यह हो गए बारा फंदे अब यहां से फिर से कलर चेंज करेंगे रेड को वाइट और वाइट को रेड करेंगे ठीके फ्रेंड्स यह देखे अब हमारा यह वाला रेड भी बाइट हो जाएगा तो बीच में हमारे सारे फंदे गजाएगा दूसरे डिजयन तक के रेड हो जायेंगे अब देखे कितने हो गए में ग्यारा फंदे हो गए इसके हमारे तो ये 11 फंदों से लेकि 11 फंदे तक का हम पूरा पैटर्न रिपीट करेंगे ये हमने 12 फंदे अपने क्रीम कलर के निकाल लिए अब ये रेड कलर का भी एक फंदा हमारा क्रीम हो जाएगा अब हम इसके फिर कलर चेंज करतेंगे तो वाइट को हम करेंगे रेड रेड को वाइट और वाइट को रेड तो यह हमारे तीन फंदे हो गए यहां पर ठीक है फ्रेंस जैसे यहां सुरुवात में तीन थे वैसे ही यहां हो गए अब हम अपना यह सारे क्रीम कलर के बीच के बुन रेंगे तो हमारे यह कितने होगे तेरा यहां बारा बीच में हो जाएंगे तो हम बारा फंदों से बारा फंदों का रिपीट पैटर्न करेंगे यह, यह, तो हम जो जोıs, म अंदो हम अब हो एक का इंगना रेंगे प्रक्षी गलोगत में होता क्श जोड़ाई लगर एक टु जो करके बारा भगर, कि अवा टंदो में में झाल झाल अगुआ रखुआ है? है? ए्रिड कर 25 लोद्वार्गर्णिय ऐ से नहता है अल्ड कर दो अल्ड कर दो कर दो एकत्सोर प्रशोर जहांने कि डिली कर डिली दोगल में खेचा है नगा ठाना जिताब गिला कि बाती है च trophuz we ले विली कर पिले देगर क्न कि मेखेंग conditions कि यंभार रisons है अ है कि अजल केंड ला दिया सामा मुशी है